Hello friend, popular TV serial Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Mein के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि रजत निकला चिन्मय का बेस्ट फ्रेंड तो वहीं चिन्मय ने रजत की मदद से दिया सभी को उसके बर्थडे पर बड़ा सरप्राइज़। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ सभी का बर्थडे आने वाला है तो वहीं पिछले सात सालों से सभी को अपने बर्थडे की ना तो कोई खुशी है और ना ही कोई एक्साइटमेंट रही है। बस उसे अपना बर्थडे पर अपना वही लास्ट बर्थडे याद आता रहता है कि किस तरह से ईशान सर ने उसके बर्थडे को ज़ोरों शोरों से मनाया था, जहां चिन्मय अपने दादा होने का फ़र्ज़ हर साल निभाते हुए नज़र आने वाला है। वो सभी के लिए बर्थडे पर कुछ ना कुछ स्पेशल करने की कोशिश करता रहता है ताकि सभी के चेहरे पर खुशी देख सके। लेकिन इस साल चिन्मय को कोई ज़रूरी काम आ जाएगा और वो दिल्ली में फंसा होगा। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां चिन्मय परेशान हो रहा होगा कि अब मैं अपनी बहन के बर्थडे पर कुछ भी नहीं कर पाऊंगा, अगर ये इम्पोर्टेंट काम नहीं आया होता तो मैं कभी भी मिस ना करता। तो वही चिन्मय ये सब कुछ सोच ही रहा होगा कि तभी उसे याद आने वाला है अपने मुंबई वाले फ्रेंड के बारे में, जहां चिन्मय का वो फ्रेंड कोई और नहीं बल्कि खुद रजत होने वाला है। तो वही चिन्मय रजत को कॉल करेगा और ये कहते हुए नज़र आने वाला है कि रजत भाई, आज मुझे तेरी हेल्प की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। मेरी बहन वहाँ मुंबई में रहती है और उसका बर्थडे है, तो मैं चाहता हूँ कि तू मेरी बहन के लिए सरप्राइज़ पार्टी ऑर्गेनाइज़ करवा दे। जहां रजत ये कह देगा कि कोई बात नहीं, मैं तेरा ये काम कर दूंगा, तू एड्रेस भेज दे। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां चिन्मय रजत को एड्रेस भेज देगा तो वहीं एड्रेस देखकर रजत शॉक्ड हो जाएगा और कहेगा कि ये तो हमारी ही बिल्डिंग का एड्रेस है। जहां चिन्मय के कहने पर रजत बिल्डिंग के क्लब हाउस में रख देगा सभी के लिए सरप्राइज बर्थडे पार्टी, जहां सभी जैसे ही एंटर करेगी उस पर हो जाएगी फूलों की बारिश और ये सब देख के सभी को याद आएगा ईशान। तो वहीं दोस्तों सभी के बर्थडे पर होगी रजत की मुलाकात सभी से। तो दोस्तों और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।